मेरे चैनल के साथ जूढने के लिए सब्सक्राइब आप्शन पर क्लिक कीजिए और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकों पर क्लिक कीजिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में दोस्तो आज हमें एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक पर बात करेंगे एक बहुत ही चबरदस्ट टॉपिक पर बात करेंगे आज हम हस्तर एका से इलेटेट बात करेंगे कि एसा कौन सा चिन है या एसा कौन सा मार्क हमारे हाथ में होता है जिसके दोरा हम यह पता लगा सकते हैं कि हमारे जीवन में धन का योग है या नहीं दोस्तों वेसे तो बहुत सारे चिन्न होते हैं जिसके दोरा हम यह पता लगा सकते हैं कि हमारे जीवन में धन की परिस्तिति यानि की पैसों की परिस्तिति कैसी रहने वाली है लेकिन आज मैं उन सब में से एक चिन के बारे में आप लोगों को बताऊंगा और एक बात और मैं आप लोगों को बदा दू कि भले ही हाथ की रेकाओं से हमारे जीवन में धनकी प्रापती है या नहीं इसका अनुमान लगा सकते हैं लेकिन इसके अलावा जीवन में महनत और संगर्ष एक एसी चीज हैं जिसके दोरा आप अपने जीवन में सब कुछ पा सकते हैं। और अगर आप लोग ये समझते हैं कि मेरा जन्म तो गरीब परिवार में हुआ है तो मेरा फ्यूचर कुछ नहीं हो सकता, मैं पैसे नहीं कमा सकता तो ये बात बिल्कुल गलत है। और ये हाथ के तीन मुख्य लाइने हैं। कि आपके जीवन में धन से related यानि पैसों से संबंदी कभी कोई problem नहीं आएगी अगर आपके पास अभी पैसा नहीं तो मानकर चलिए कि यह आपका training period चल रहा है यानि कि अभी आपका संगर्श का समय चल रहा है और in future आपके पास धन जरूर होगा आपका कोई भी काम पैसों क कि वज़े से कभी नहीं अटकेगा दोस्तों समय के साथ साथ हमारी हस्तरेकों में थोड़ा बदलाव होता रहता है और अगर यह लाइन आगे चल कर इस हार्ट लाइन को टच करें in future तो समझ लीजे कि यह जो आपको यहां से धन मिलेगा इससे आप एक बहुती बड़ा corporation ए तो आपके जीवन में कभी कोई पैसों से संबंदी तकलीफ नहीं आएगी और आप करड़ों रुपे कमाएंगे दोस्तों यह थी एक छोटी सी information हमारी हस्तरेका के बारे में अगर आपको information पसंद आई हो जानकरी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीज सब्सक्राइब कीजिए मैं चैनल को और इसी तरह मेरे चैनल से जुड़े रहे हैं वीडियो को अन तक देखने का बहुत बहुत धन्यवाद